ओम स्री गनेशाय नमदोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 अप्रेल स्वामबार के रासी फल्क के बारे में की है दिन तो लारासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थगी महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाव के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्थ होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामकाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साती सात शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पैणाम प्राप्थ होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्थ होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गड़माने लोगों द्वारा आपको अवश्य ही आज प्रसन सा प्राप्थ होगी कामकाज के छेत्र में भी आज कुछ व्रद्धी करन किया जा सकता है जो आपके लिए अवश्य ही अच्च्छा सावित होगा दोस्तों पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दोरान आप किसी प्रॉपर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्रॉपर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ति प्राप्ती के लिए जसे आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है। लब्दियां प्रदान करेगा जा दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी मेहनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा जा दोस्तो इसलिए आज आप समय का सद्यों प्योग करें कोकि आज आपको अच्छा लाब प्राप्त हो सक इसलिए परिवारिक इस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है। आप जितनी महनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा। इसी कारण आप कुछ हद तक स्वेम को बना हुआ महसूस कर सकते हैं। आज वैवधान उत्पन हो सकता है। मन में घवराहट तता परिस्थानियों से कार्रय योजनाओं में बाधाएं उत्पन हो सकती हैं। अथे सावधानी रखना आपके लिए अनिवार रहे है। दोस्तो साती सात आपका शक्की स्वेभाब आपके लिए आज कुछ परिस्थानियों उत्पन कर सकता है। बच्चों पर जादा अनुशाशन रखना उनके लिए परिस्थानियों खड़ी कर सकता है। इसलिए अपने स्वभाब में आज आप थोड़ा लचीला पनलाएं पिता का सम्मान करें। कुछ मतबेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें। दोस्तो साती सात आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें। अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। दोस्तो आज अचानक यत्राओं के करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं। उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें। मत बेहदों की एक लंबी श्रंखला के पनपने के करण आपको समंजस बैठाने में मुश्किल आज आसकती हैं। थोड़ा सावधान रहें। दोस्तो बात कर लेती हैं अजब की लव लाइफ के शिरेने वाली हैं। दोस्तो अगर आपके दमपत्य जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला हैं। या दोस्तो प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अतियुत्तम रहेगा। जा दोस्तो विवादों से आप दूर हैं, किसी के कहने पर कोई कार्रे आप ना करें, आपको अपने आप पर भरोसा रखना होगा, अथे अपने आप पर भरोसा रखते हुए, अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें, तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें, क्योंकि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने जादा जाहिर ना करें आपके गुप्त-योजनाओं आपके काम में जादा फाइद देंगी यह दोस्तो इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उम्मीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननेता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फायदा होगा जह दोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी कारों आज आज आपके लिए सबी आसानी से सफल होंगे कारों बार विश्टार की आज आप योजने बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आपको पेसे के लेने देन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्चे ही लाबदाइक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पेसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से संबंदित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्चे ही प्रात हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है जिस दोस्तों शाररिक से जादा मानसिक स्वास्त पर आज आपको अधिक जोर देने की जड़ुत है आपको अपने क्रोध पर आज नियंतर्ण रखना होगा साथिसा दोस्तों अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दें क्योंकि आज आपको पेट से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथिसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशेश हुपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद अपनी श्रद्ध के अनुशार, अपने शामर्थ के अनुशार चावल, दूद, या फिर चांदी का दान करें जहां दोस्तों ऐसा करने से, भगवान शिव, प्रसन होने के साथ-साथ आपका चंद्रमा भी मजबूत होता है इस से जीवन में तरक्य की राहें लगातार खुलती चली जाती है जहां दोस्तों ऐसा करने से, भगवान भुले नात के अशिरवाद से आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कारें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भुलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भुलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद